प्रधान मंत्रीष्टी नरेंद्र मोदीजी इस पावन अवसर पर हमें संबोधित करें प्रजलन दरीकी ना अभिनन्दनुलू तेलंगणा की गवर्नर तमिल साइस सौंदर राजन जी केंद्रिय मंत्री मंडल के मेरे सहयोगी नितिन गड़करी जी जी कुषन डेडी जी बाई संजय जी अन्य महनुभाव और तेलंगणा के मेरे भाईयों और बहनों हाल ही में तेलंगणा ने अपनी स्थापना के नव वर्ष फूरे किये हैं तेलंगणा राज भले ही नया हो लेकिन भारत के इतिहास में तेलंगणा का कॉंटिबिशन यहां के लोगों का योगदान हमेशा बहुत बढ़ा रहा है तेलुकू लोगों के सामर्थ ने हमेशा भारत के सामर्थ को बढ़ाया है इसलिए आज जब भारत दुनिया की पांच वी सबसे बड़ी एकोनोमिक पावर बना है तो उसमें भी तेलंगणा के लोगों के बड़ी भूमिका है और ऐसे में आज जब पुरी दुनिया भारत में इन्वेस्टमेंट के लिए आगे आ रही है विख्षित भारत को लेकर इतना उत्सा है तब तेलंगणा के सामने अवसर ही अवसर है साथियों आज का नया भारत युवा भारत है बहुत सारी एनर्जी से भरा हुआ भारत है 21 वी सदी के इस तीसरे दस्वक में हमारे पास एक गोल्डन पिरियड आया है हमें इस गोल्डन पिरियड के हर सेकेंड का पूरा इस्तमाल करना है देश का कोई भी कोना तेज विकास की किसी भी संभावना में पीछे नहीं रहना चाहिए इनी संभावनाओं को बल देने के लिए बीते नव वर्षों में भारत सरकार ने तेलंगना के विकास पर यहां की कनेक्टिविटी पर विशेश ध्यान दिया है इसी कड़ी में आतेलंगना की कनेक्टिविटी और मेनिफेक्ट्रिंग से जुड़े छे हजार करोड रुपे के प्रोजेक्स का सलान्यास की आ गया है इन सभी प्रोजेक्स के लिए बैतलेंगना की जनता को बहुत-बहुत बधाई देता हूं साथियों नए लक्ष हो तो नए रास्ते भी बनाने पड़ते हैं भारत का तेजविकास पुराने इंफ्रास्ट्रक्टर के बल पर संभव नहीं था आने जाने में अगर जाना टाइम बेस्ट होगा लॉजिस्टिक्स अगर महिंगा होगा तो बिजनेस को भी नुक्सान होता है और लोगों को भी परिशानी होती है इसलिए ही हमारी सरकार पहले से कहीं अधीक स्पीड और स्केल पर काम कर रही है आज हर प्रकार के इंफ्रासेक्टर के लिए पहले से कई गुना तेजी से काम हो रहा है आज पूरे देश में हाइवे, एक्स्प्रेस वे, एकोनोमिक कोरिडोर, इंडुस्ट्रियल कोरिडोर एक जाल बीचा रहा है तू लेन के हाइवे, फोर लेन में और फोर लेन के हाइवे, शिक्स लेन में बदले जा रहा है नव साल पहले जहां तेलंगणा का नेश्टनल हाइवे नेटवर्क डाई हजार किलोमेटर का था आज ये बढ़कर पांच हजार किलोमेटर हो चुका है आज तेलंगना में पच्ची सो किलोमेटर की नेस्टलन हाइवे परियोजना निर्माण के अलग-अलग फेशिस में हैं भारत माला परियोजना के तहर जो दर्जनों कोरिडोर्स देश में बन रहे हैं उनमें से अनेक तेलंगना से होकर के गुजरते हैं हैदराबाद इंदोर एकोनोमिक कोरिडोर, सूरत चिन्नाई एकोनोमिक कोरिडोर, हैदराबाद पणजी एकोनोमिक कोरिडोर, हैदराबाद विजागापटम इंटर कोरिडोर ऐसे कितने ही उदारण हमारे सामने है एक प्रकार से तेलंगना आज पडोस के एकोनोमिक सेंटर्स को जोड रहा है आर्थी गतिवितियों का हब बन रहा है साथियों आज नागपूर विजयवाड़ा कोरिडोर के मंचेरियल से वारंगल सेक्षन का भी सिलान्यास हुआ है ये तेलंगना को महराष्ट्र और आंदरप्रदेश से आधुनिक कनेक्टिविटी देता है इससे मंचेरियल और वारंगल के बीच की दूरी बहुत कम हो जाएगी और ट्रैफिक जाम के समस्था भी कमी आएगी ये विशेश रुप से उनी एरियास से गुजरता है जहां विकास का भाव था जहां आमारे ट्राइबल कम्यूनिटी के बहन भाई बड़ी संख्या में रहते हैं ये कोरिडोर मल्टी मोडल कनेक्टिविटी के विजन को भी मजबूती देगा करिम नगर वारंगल सेक्षन के फोर लेन में बदलने से हाईदराबाद वारंगल निन्डुस्टिविटी बढ़ा रही ही है उसका लाब तेलंगणा के इंडूस्थ्री को हो रहा है यहां के टुरिजम को हो रहा है तेलंगणा में जो अनेक हरिटेज सेंटर से आस्ता के स्थान है वहाँ आना जाना बहुर अधिक सुविदाजनक हो रहा है यहाँ जो अग्रिकल्चर से जुड़े उद्योग है करिमनगर की ग्रिनाइट इंडिस्ट्री है उसे भी भारत सरकार के इन प्रयासों से मदद मिल रही है यानि किसान हो या फिर समरिक, स्टूडेंट हो या प्रोफेशनल सभी को इसका लाफ हो रहा है इसे युवाओं को उनके घर के पास दी रोजगार के स्वरोजगार के नए अवसर भी मिल रहे है साथियों, युवाओं के लिए रोजगार का एक और बड़ा माध्यम देश में मैनुफेक्चरिंग सेक्टर बन रहा है मेक इन इन्डिया अभ्यान बन रहा है हमने देश में मैनुफेक्चरिंग को प्रोजशाइद करने के लिए पियलाय योजरा शुरू किया है यहनी जो ज़्यादा मैनुफेक्चरिंग कर रहा है उसे भारत सरकार से विशेस मदद मिल रही है इसके तहट पचांच से ज़्यादा बड़े प्रोजेक्ट्स यहां तेलंगणा में लगे है आप जानते हैं कि भारत इस वर्स डिफेंस एक्सपोर्ट में नया रिकॉर्ड बनाया है भारत का डिफेंस एक्सपोर्ट नव सवर्स पहले एक हजार रुपिय से एक हजार करोड़ से भी कम था आज यह 16,000 करोड रुपिय पार कर चुका है इसका लाप हाइदराबाद सिर्थ भारत डाइनमेक्स लिमिटेड को भी हो रहा है साथियों आज भारती रेल भी मैनुफेक्टरिंग के मामले में नए रिकॉर्ड नए पढ़ाव तै कर रही है इन दिनों मेडीन इंडिया वंदे भारत ट्रेनों की बहुत चर्था है बित्य वर्षों में भारती रेल ने हजारों आधुनिक कोच और लोकोमेटिव बनाए है भारती रेलिवे के सकाय कल्प में अब काजी पेड़ भी मेकिन इंडिया की नई उर्जा के साथ जुणने जा रहा है अब यहां हर मैने दर्जनों वैगन बनेंगे इस एक शेत्न में रोजगार के नए अवसर बनेंगी यहां के हर परिवार को किसे ना किसी रूप में लाब होगा यही तो सबका साथ सबका विकास है विकास के इस मंत्रपर देलंगना को हमें आगे बढ़ाना है एक बार फिर आप सभी को इस अनेक प्रकतिशिल कायरकमों के लिए आयोजनों के लिए विकास के नई धारा के लिए मैं बहुत-बहुत बधाई देता हूँ बहुत-बहुत सुपकामनाई देता हूँ धन्यवाद